एक डॉट चुक गया तो खुलता है क्या आपका वेबसाइट? नहीं खुलता। उस तरीके से एक भी सुर इधर इधर हिल गया तो उसका स्वतंत्र अस्तित्व है। वो जो 12 सुर बने, 7 मेन शुद्ध, ये बनाने के लिए, बताने के लिए रखे हैं, पर टोटल तो 12 ही है। मित्रों नमस्कार, मैं sanjay patki, swar swami 1 और swar swami 2 official, इन दोनों चैनलों के माध्यम से आपके समक्ष फिर एक बार हाजिर हो रहा हूँ। अगर 12 टोटल है तो फिर कोमल तीव्र के भाव से उसको हमने वो नाम दिए है, कोमल तीव्र, स्वतंत्र उसका अस्तित्व है। उसको दूसरे नाम दिए रहते दूसरे नाम से बोले रहते। किसी व्यक्ति को किसी चीज़ की पहचान के लिए हम नाम रखते हैं उसका। किसी ने यह भी पूछा था कि सर वो षड्ज मध्यम गंधार ऐसा क्यों नहीं बोलते? तो भैया ये शॉर्ट फॉर्म निकले हैं, MPSC UPSC, ये पूरा बोलने के लिए तो पूरा वक्त लग जाता है। हम शॉर्ट फॉर्म इसलिए कहते हैं कि वो सुविधाजनक हो। और फिर धैवत निषाद षड्ज गंधार मध्यम धैवत निषाद षड्ज, ऐसा गाना कैसा बोलेंगे? ऐसा नहीं बोल सकते गाना। धने सा ग म धने सा धने ध म ग म ग सा ग ध धने ध म धने ध ग म धने सा धने ध, ये तो गाने में सुविधा है। अब इसमें सा षड्ज धैवत निषाद मध्यम धैवत गंधार मध्यम धैवत निषाद षड्ज धैवत निषाद षड्ज गंधार मध्यम धैवत निषाद षड्ज, ऐसा कैसा गाएंगे? ऐसा नहीं हो सकता। वो नाम दिए है भैया, हम अपने भी नाम को शॉर्ट फॉर्म करते हैं। देखो अगर किसी का नाम अभिजीत है, ओ अभि, किसी का नाम देवराज है, ओ देव, मेरा नाम संजय, कोई संजू बोलता है, कोई विजय नाम है, विजू बोलता है। हम पूरा नाम नहीं लेते, हमारी आदत पड़ी है शॉर्ट फॉर्म में जीने की। और हम संगीत के बारे में भी वही सोचते हैं कि शॉर्ट टाइम में आ जाए। शॉर्ट टाइम में आप 5 मिनट इंप्रेशन डाल सकते हो रट्टा मार के। लेकिन एक बात ये भी बोलूँ, क्लासिकल म्यूजिक नुमाइश करने की चीज़ नहीं, वो जीने की चीज़ है। लोगों के सामने उसका जो एक, जैसे बिल्डिंग का कोई बेस देखता नहीं, बिल्डिंग देखता है, वैसे लाइट म्यूजिक उसके ऊपर का एक फ्लेवर है। क्लासिकल म्यूजिक साधना है, वो साधना अपने मस्ती में करे, अपने ईश्वर प्राप्ति के लिए करे तो ठीक। हाँ, उसके पश्चात अगर कोई आप सुर में और ढंग से गा रहे हो तो सुनने वाला आदमी सुनेगा, वो भी अपने ट्रांस में जाएगा, क्योंकि फीलिंग्स, सुरों के पीछे भाव जो है, वो भाव का प्रदर्शन, प्रगटीकरण, प्रभाव उसके अंतर्मन उसके अंतर मन को झंझोड़ता है, उसको वो भूतकाल फिल्म, उसका जो फीलिंग जो है वो फीलिंग याद आता है। सुगंधी अगरबत्ती अगर लगा दी किसी जगह तो हर एक के नाक के पास में ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। कई लोगों ने कई बार मेरे को पूछा है, अच्छा मैं एक साधक हूँ, शिक्षक नहीं हूँ, मैं बार बार बोलता हूँ, मैं एक मार्गदर्शक हूँ, एक साधक हूँ। ये नहीं कि मैं लेके बैठे चलो आज धनी सा धनी सा धनी सा गा नि सा गा नि सा गा म सा गा म सा गा म दा गा म दा गा म धा नि म धा नि म धा नि सा धनी सा धनी सा म धा नि सा गा म दा गा म धा नि सा गा म सा गा म, ये करके ये तो आपको मिलेगा यार, हजार जगह मिलेगा। सिखाने वाले बड़े तबीयत से सिखाएंगे भी आपको, समझाएंगे भी आपको, पर आपको वो नज़र देखना तो चाहिए कि भैया इस मालकौंस के पीछे क्या भाव छुपा हुआ है, इस राग के, इस यमन के पीछे कौन से सुर चल रहे हैं, आपको समझना तो चाहिए। अब वो दृष्टि अगर आपको नहीं है तो मैं वो काम कर रहा हूं तो मैं कहाँ गलत काम कर रहा हूं। और आप लोगों की अपेक्षा रहती है सर हमको पलटे सिखाइए तब हमारे सुर पक्के हो गए। आपको पता है कि हर सुर का, हर अक्षर का जो प्रस्तुतिकरण करने का जगह है वो अलग अलग है। हम लोगों को नेचर ने ये चीज़ दिया है कि हमको महसूस नहीं होता। आपको ये भी पता है कि हमारे बॉडी से यहाँ से सर के पीछे से एक पतला सा द्रव नीचे पीछे गिरते रहता है, सिक्रीशन होते रहता है उसका, जो हमको पता भी नहीं पड़ता है। अगर इन्फेक्शन होता है तो उसको बाद में फिर थिकनेस आ जाता है, फिर हम बोलते कफ हो गया, सर्दी हो गई, ये हो गया, वो हो गया। चौबीसों घंटे आपके यहाँ पे जो फंक्शनिंग चलते रहता है उसका जो एक पतला सा द्रव पदार्थ नीचे गिरते रहता, आपको पता भी नहीं पड़ता। अंदर क्या क्या होता आपको पता भी नहीं पड़ता। आप बाहर से बड़े साफ सुथरे रहते हो, ये लगा के वो लगा के, हाँ हाँ कितने अच्छे हैं, लेकिन अंदर से सभी गंदे हैं। जब हमको अंदर इस पे कितना स्ट्रेस आ रहा है, जब हम बोलते हैं तो कितना स्ट्रेस आ रहा है, ऊपर जब सुर लगाते तो यहाँ पे कितना उसको मसल्स को कितना स्ट्रेस आ रहा है, कितना स्ट्रेन उसके ऊपर पड़ रहा है, ये चीज़ आपको महसूस नहीं होती करके ठोक के गाते हो। अब गला आपको मिला है, इसका मतलब सब काम गले का ही है, ऐसा नहीं है। होल बॉडी, वो पूरा सोल उसके अंदर जब तक आता नहीं।
और आप खाली प्लेन और प्लेन गला लगाते हो। सबसे बड़ी गलती वही होती है आपकी। भैया स्केल के पीछे क्यों लग रहे हो? स्केल के पार सोचो, स्किल के पीछे लगो। जो आपका स्किल है उसको ढूंढो कि मैं किस तरह इसमें खुद को ढाल सकता हूं। आम पब्लिक तो ढलेगी नहीं ढलेगी बाद में देखे, अपने अंतरात्मा के लिए देखो। आप इतनी मेहनत करते हो, सब रियाज करते हो, लोग मेहनत करते हैं, पैसा कमाते हैं, जद्दोजहद करके करोड़ों रुपए कमा लिए, उनको पूछो आपको खुद सेटिस्फैक्शन ठीक है भौतिक तो मिल रहा है, आंतरिक और मानसिक मिल रहा है क्या? वो तो छोटी छोटी कीमत में भी उसकी मतलब हो जाती है पूरी। उसको क्या मोल दोगे? खुद की खुशी का क्या मोल लगाओगे? लाइट गाना किसी सारेगामापा में जाके गा लिया, हाँ हाँ लोगों ने वाह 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 कर दिए, बराबर है, पर कभी अकेले में खुद को खोजो, खुद के अंदर जाके देखो कि मैंने क्या पाया है। ये जो चल रहा है, ये ऊंची आवाज, ये वो, भैया जो मिली है उसको संजो के रखो, उसको बचा के रखो। आप बोलेंगे यार तुम भाषण देते हो, बिल्कुल मैं भाषण ही देता हूं, आपको अगर पसंद नहीं आता तो ना सुनिए, नहीं सुनो, पर भाषण मैं इसलिए देता हूं क्योंकि सब लोग संभाषण देते हैं। वो जो आपके साथ में मैं बोल रहा हूं वो उसके पीछे का है, जिसको समझे वो तरेगा, जिसको नहीं समझेगा। राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, अंतकाल पछताएगा जब प्राण जाएंगे छूट, बाबा ने कहा है। हम लोग बाकी चीजों में इतने उलझे हुए हैं कि हमको वो चीज फिर याद आती है। भगवान को ना मानने वाले भी जब गाड़ी ऐसी गिरती है ना, हे प्रभु रक्षा करना मेरी, तब क्यों प्रभु याद आते हैं? जिंदगी भर वैसी जब घूमते रहो, प्रभु आपके इर्द गिर्द है, लेकिन आपने खोजा ही नहीं। बाहर मूर्तियों में ढूंढ रहे हो, मूर्तियों में कुछ नहीं है। किताबों में ढूंढ रहे हो, सारे गांव पदनिसा में गाना ढूंढ रहे हो, नहीं, उसके पीछे गाना है।